वो जो यात्रा कर रहे हैं, दे दो राम, दिला दो राम 2025 की कुर्सी दिला दो राम के लिए जा रहे हैं। बिहार की जनता जानती है कि वो किसी के सुख दुख के लिए नहीं है, दुख के लिए, समस्या के लिए नहीं है, समस्या के समाधान के लिए नहीं है। अगर समाधान के लिए होते तो अभी हाल में विधानसभा का सत्र चला है और उस विधानसभा के सत्र में प्रतिपक्ष का नेता एक दिन भी नहीं रहा हो, उस पर कैसे भरोसा करेगी बिहार की जनता? पहले तो उनको एनडीए जहाँ जहाँ महागठबंधन की सरकार है वहाँ पर कान पकड़ने की उनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ बात कह देंगे तो उनका वहाँ पर वहाँ पर जाति आधारित गणना शुरू हो जाएगी। कौन ऐसी पार्टियाँ हैं जो काम करे, बात कहे, सम्मेलन करे, शिविर करे, धरना दे, प्रदर्शन करे, तो कौन पॉलिटिकल पार्टी है जो बिना भीड़ जुटाए हुए करती है?
पूरे देश में जाति आधारित गणना हो, इसको लेकर के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार सत्ता पक्ष पे हमलावर रहते हैं और कहते हैं कि पूरे देश में जाति आधारित गणना तो होना ही चाहिए। लेकिन देखिए, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव सिंगापुर से लौटते ही ट्वीट के माध्यम से उन्होंने कहा है कि बीजेपी और आरएसएस को कान पकड़ करके जाति आधारित गणना इस बार करवा कर रहेंगे। तमाम चीज़ पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ जदयू के मंत्री हैं श्रवण कुमार। कैसे देख रहे हैं, लालू प्रसाद यादव तो कह रहे हैं कि कान पकड़कर इस बार जाति आधारित गणना पूरे देश में करवाएंगे।
पहले तो उनको एनडीए जहाँ जहाँ महागठबंधन की सरकार है वहाँ पर कान पकड़ने की उनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ बात कह देंगे तो उनका वहाँ पर वहाँ पर जाति आधारित गणना शुरू हो जाएगी। चाहे ममता जी हों, चाहे सोरेन जी हों, चाहे अन्य राज्यों में जहाँ जहाँ सरकारें हैं, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे कर्नाटका हो, इन सब राज्यों में जहाँ सरकारें हैं वहाँ तो बिना कान पकड़े हो जाएगा। कान पकड़ने की किसी को ज़रूरत नहीं है। और इस तरह के भाषा का उपयोग नहीं करना चाहिए जिस तरह का भाषा का उपयोग माननीय लालू जी कर रहे हैं। बहुत बड़े नेता है, किसी को सम्मान के साथ किसी के बारे में बोलना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा होगा।
तेजस्वी यादव आभार यात्रा पे जा रहे हैं, कैसे देख रहे हैं?
अब जो यात्रा कर रहे हैं, दे दो राम, दिला दो राम, 2025 की कुर्सी दिला दो राम के लिए जा रहे हैं। बिहार की जनता जानती है कि वो किसी के सुख दुख के लिए नहीं है, दुख के लिए, समस्या के लिए नहीं है, समस्या के समाधान के लिए नहीं है। अगर समाधान के लिए होते तो अभी हाल में विधानसभा का सत्र चला है और उस विधानसभा के सत्र में प्रतिपक्ष का नेता एक दिन भी नहीं रहा हो, उस पर कैसे भरोसा करेगी बिहार की जनता कि आप समस्या का हल चाहते हैं? आप सिर्फ और सिर्फ चाहते हैं कि 2025 में हमको कुर्सी मिल जाए, जगह मिल जाए, वो संभव नहीं है। देश की जनता, राज्य की जनता सब मूल्यांकन करती है, मूल्यांकन के बाद भी किसी को चुनती है।
वो तो कह रहे हैं अठारह साल बनाम सत्रह महीना की चर्चा करेंगे, जनता के बीच में बताएंगे कि सत्रह महीना में जब हम सरकार में थे तो हमने बिहार के लिए क्या किया, बिहार के विकास में कितना बड़ा काम किया है। लेकिन अठारह साल रह करके सीएम नीतीश कुमार और एनडीए सरकार ने कुछ नहीं कर पाई।
उनको करना चाहिए, उनके माता पिताजी का जितना देर शासन रहा है उसकी भी चर्चा उनको करनी चाहिए। बड़े नेता की चर्चा इतिहास का भी करना चाहिए, बड़े नेता की चर्चा भूगोल की भी करना चाहिए, बड़े नेता की चर्चा बिहार की व्यापक हित की भी करना चाहिए कि पंद्रह साल में बिहार कहाँ था और बिहार को कहाँ पहुँचा दिया था, इसकी भी चर्चा करनी चाहिए। नीतीश कुमार जी जब से आए हैं बिहार बदला है। बिहारी कहलाना पहले अपमान का विषय होता था, अब स्वाभिमान का विषय है। अब बिहारी की भाषा, बिहारी की बात, बिहारी के काम को देखने के लिए देश और दुनिया से लोग आते हैं।
एक आखिरी सवाल लेंगे, प्रशांत किशोर जो है कभी मुस्लिम का तो कभी महिला का जो है वो कार्यक्रम का आयोजन करते हैं, जहां पे देखा जाता है कि हजारों की संख्या में महिला हो या मुसलमान पहुंचते हैं। इस बार कितना चुनौती लग रहा है आप लोग के लिए प्रशांत किशोर?
कौन ऐसी पार्टियां हैं जो काम करे, बात कहे, सम्मेलन करे, शिविर करे, धरना दे, प्रदर्शन करे, तो कौन पॉलिटिकल पार्टी है जो बिना भीड़ जुटाए हुए करती है? भीड़ से किसी चीज़ का आकलन नहीं करना चाहिए। भीड़ तो बहुत बड़े बड़े पॉलिटिकल पार्टी लोगों ने जुटाया है, तो भीड़ से क्या किया जाएगा? जो बिहार में काम हुआ है, बिहार के लोगों को जो नई रोशनी मिली है, गांव शहर के जैसा तब्दील हो गया, गांव स्मार्ट बन गया, हर घर में नल का पानी पहुंच गया, हर घर में बिजली पहुंच गई, हर गली और नली का पक्कीकरण हुआ, हर घर में शौचालय का निर्माण हुआ। तो ये जो काम है, ये काम बोलता है, नीतीश कुमार जी का काम बोलता है कि बिहार कहाँ था और बिहार को हम लोगों ने कहाँ पर।
भागीदारी देने की बात कर रहे हैं वो तो।
अरे बहुत तरह की बात करते रहे, करते रहते हैं, उसमें क्या चिंता का विषय है। देश की, राज्य की जनता को तय करना है कि 19 साल में जो बिहार बदला है, बिहार को और बदलना चाहिए तो नीतीश कुमार जी है। और बिहार को अगर दूसरे रास्ते पर ले जाना है, रसातल के रास्ते पर ले जाना है, तो दूसरा रास्ता है, तो जनता को तय करना है। जनता जो तय करेगी वही बिहार को आगे बढ़ाएगा।
बिल्कुल। तो अब सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे जदयू के मंत्री श्रवण कुमार, तमाम सवालों को जवाब दिया। साथ ही साथ तेजस्वी के आभार यात्रा को लेकर के भी कहा है कि देखिए ये आभार यात्रा निकाल रहे हैं, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। वहीं प्रशांत किशोर को लेकर के भी कहा है कि देखिए तमाम पार्टी जो है धरना प्रदर्शन करती है, कार्यक्रम का आयोजन करती है, उससे जदयू को कोई परेशानी नहीं होगी। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।